हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सब? मैं हूं आपका दोस्त javed raj advocate. वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से गुजारिश है, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक व शेयर ज़रूर करें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही हीनियस क्राइम के बारे में, जो हमारे देश भारत में अक्सर ऐसी घटनाएं घटित होती रहती है। भारतीय समाज के लिए दहेज एक अभिशाप है। दहेज ने स्त्रियों के जीवन को दूभर कर दिया है। दहेज की प्रथा के खिलाफ संपूर्ण भारतवर्ष में समय-समय पर आंदोलन होते रहे हैं। नवाचार की क्रांति के माध्यम से दहेज का उन्मूलन करने तथा समाज से दहेज के समूल को नष्ट करने के लिए प्रयास किए जाते रहे हैं। दहेज की मांग दहेज संबंधित कई अपराधों को जन्म देती है। दोस्तों, भारतीय संसद ने भी समय-समय पर दहेज के खिलाफ विधि विधान का निर्माण किया है तथा समाज में समर्थक विचारों का अंत करने का प्रयास किया है। आवश्यक रूप से दहेज दिए जाने की प्रथा को नष्ट करने के सारे प्रयास किए गए हैं। घरेलू हिंसा अधिनियम, दहेज प्रतिषेध अधिनियम इत्यादि अधिनियम बनकर भारत की संसद में दहेज जैसे अभिशाप से महिलाओं के संरक्षण के संपूर्ण प्रयास किए हैं। दोस्तों, दहेज मृत्यु ये सबसे ज़्यादा हमारे भारतवर्ष में होती रहती है। दहेज संबंधित अपराधों में दहेज मृत्यु सबसे जघन्य अपराध है। दहेज मृत्यु दहेज की मांग के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है। भारतीय समाज के लिए यह एक विकराल समस्या है। इस विकराल समस्या से निपटने हेतु भारतीय दंड संहिता के अधीन संपूर्ण प्रावधान किया गया है। भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी दहेज मृत्यु से संबंधित है। दोस्तों, दहेज का अर्थ जो संपत्ति विवाह के समय वधू के परिवार की तरफ से वर को दी जाती है, दहेज को उर्दू में जहेज कहते हैं। यूरोप, भारत, अफ्रीका और दुनिया के अन्य भागों में दहेज प्रथा का लंबा इतिहास है। भारत में इसे दहेज, हुडा या वरदक्षिणा के नाम से भी जाना जाता है तथा वधू के परिवार द्वारा नकद या वस्तु के रूप में यह वर के परिवार को वधू के साथ दिया जाता है। आज के आधुनिक समय में भी दहेज प्रथा नाम की बुराई हर जगह फैली हुई है। पिछड़े भारतीय समाज में दहेज प्रथा अभी भी विकराल रूप में है। तो आइए जानते हैं दोस्तों, दहेज मृत्यु क्या है और इसके आवश्यक तत्व क्या है।
इस आर्टिकल में मैं आपको भारतीय दंड संहिता की बहुत ही महत्वपूर्ण धारा 304 बी दहेज मृत्यु के बारे में बताने का प्रयास कर रहा हूँ। आशा करता हूँ मेरा यह प्रयास आपको पसंद आएगा। तो चलिए जान लेते हैं कि दहेज मृत्यु क्या है और इसके आवश्यक तत्व क्या है। सर्वप्रथम आपको बता दूं कि भारतीय दंड संहिता की धारा 304 बी दहेज मृत्यु को परिभाषित करती है। आवश्यक तत्व दोस्तों, नंबर एक, जहां की किसी स्त्री की मृत्यु जलने के द्वारा अथवा शारीरिक क्षति द्वारा कारित की गई हो अथवा सामान्य परिस्थितियों में अन्य घटित हुई हो। नंबर दो, मृत्यु विवाह से सात वर्ष के भीतर की अवधि में हुई हो। नंबर तीन, ऐसा दर्शित किया जाता है कि मृत्यु से ठीक पहले उसके पति या पति के रिश्तेदार ने उस स्त्री से क्रूरता की है। नंबर चार, ऐसी क्रूरता अथवा तंग किया जाना दहेज के लिए अथवा दहेज की मांग के लिए की गई हो। नंबर पाँच, वहाँ ऐसी मृत्यु को दहेज मृत्यु कहा जाएगा और ऐसे पति या उसके रिश्तेदार उसकी मृत्यु कारित करने वाला समझा जाएगा। दोस्तों, धारा 304 बी दहेज मृत्यु के लिए क्या दंड है और इसमें कितनी सज़ा है वो जान लेते हैं। जो कोई व्यक्ति दहेज मृत्यु कारित करेगा वह कारावास है जिसकी अवधि सात वर्ष से कम नहीं होगी, किंतु आजीवन कारावास तक बढ़ाई जा सकती है और जुर्माना या दोनों से दंडित किया जा सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक व शेयर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।